शाक्स प्रीमियम कॉफी हम सब को पसंद है लेकिन एक कप प्रीमियम कॉफी पीने के लिए थाई सुरुपे तो मिनिमम खर्चा करना बड़ेगा रात बहर जागने के लिए वही कॉफी का बड़ा क्लास चाहिए तो पास सुरुपे खरष्टे पड़ेंगे मतलब, एक कब प्रीमियम कॉफी पीने के लिए, मुझे मेरे जेब में छेद करना पड़ेगा, दूसरों कोई अप्शन नहीं है. है ना भाई, ऐसा एक प्रीमियम ब्रेंड है, जो नोट सो प्रीमियम प्राइज में मिलेंगा. इसका मतलब महेंगी कॉफ का वक चला गया, मतलब खतब, टाटा, गुडबाई, गया? हाँ बई, हाँ, आप आगया है कियोस काफे. हाई शाक्स, मेरा नाम है सावा है, मेरा नाम है संग्राओ, मेरा नाम है निलेश, हम पूने से आये है. शाक्स, कियोस में मिलीगे आपको प्रीमियम लेवल की कॉफी एट एफ़ड़बल रेट में, मतलब, धाईसो की कॉफी, सत्तर रुपे में. ममी पापा के लिए वाइट फ्लैट बेंड से लेके, जैंजी के लिए उस-UK स्टाइल सीक्रेट रेशिपी वाली कॉफी के उसमें सब बिलेगा. हम बहुत जल्द इंस्टन कॉफी और फ्रेश प्रीबियम कॉफी बीन्स भी सेल करना शुरू करने वाले हैं. शाक्स, जब लॉक्डाउन में बड़े बिजनेस बंद करने की कगार परते हम त्री इंजिनियर्स विदाउट एनी FMCG बैग्राउंड इस इंडेस्ट्री में आ गए और देखते ही देखते पचास आउटलेट ओपन कर दिये. अमारा विजन है सब तक आसानी से अफ़रडबल कोफी पोचाना. शाक्स, हमारी आस्के 90 लाक रुपीज पर 3% इक्विटी. शाक्स, बुल यू लव तो हैव अपफी? अफ़कॉर्स, नेकी और पूछ पूछ. अफ़कॉर्स, यार पिलादर. शाओ, मेनू अपके डिस्क पे है. ब्रॉब, आपके ब्लाक कॉफी. नेक्ट तू. Okay. I don't have coffee. कुछ तो पीलो यार, अजार. यह पीलो ना, रोस्टेड हेजलनाट फ्रापे पीलो यार. क्यो, sir? Sir, black coffee, अपका कहा नाम है? प्रणे. प्रणे, sir? कितने black coffee है? तीन black coffee, एक latte बच्ट्रॉंग चाहिए, और एक hazelnाट फ्रापे. Yes, sir. अपका वैसे flagship क्या है? Cafe Frappe is a very standard, जिसमे coffee short आदा है. That is very famous. यह menu आपका same हर cafe पे मिलता है? FAS में बड़ा menu है. We have put-downs of best-selling items on the menu. लेकिन cutting बगरा ऐसे करते हो आप? Yes, yes. यह आप ध्यान नहीं दिया, cutting एक ता margin margin नहीं छोड़ा, ऐसे cutting कर दिया. आदा K कट रहा है आपका. Actually, यह थोड़ा सा जली में हुआ रहेंगा. Mostly menu जो है, TV पे अपना display. यह आपने LED पहना है? Yes, it's LED. आप तीनों दोस्त हैं? Yes, yes. College friends है. तो आप कौन से college में थे? Anantra Power College of Engineering. जॉब वगरा भी किया या सीधा बस coffee में ही आ गए? हमने IT jobs किये हुए है. स्टार्ट कौन से year में क्या था exactly? 24th December 2020. COVID का टाइम तर, we were sitting in a Starbucks and we were discussing. तो वो time पे Sangram का ऐसे था कि में coffee लेता हूँ. में और निलेश हमेशा डर जाते थे. कि इतना महेंगा coffee हमको तो अफ़र्ड ने होंगा यार. तो हर टाइम हम लोग जाते थे तो हम एक ही coffee लेते थे. तीनों के बीच में. जो कि बिल कर जाता था something around 500 rupees. कि Sangram कुछ ने कुछ add-on लेता ही था उसमें. वो बिलिंग देखके मेरी control देने के लिए फट जाती थी. तो यह चीज से start हुआ था journey कि अपना खुद का कुछ start कर ले. तो बस आप ऐसी coffee पी रहे थे तो आपको लगा आपी job छोड़ते हैं, coffee का business शुरू करते हैं. मतलब हम लोग सोच रहे थी कि सच में यह इतना expense भी बेचते हैं, उसका price इतना होगा क्या? मतलब वो research वहाँ से start हुआ कि… Nescafe cafe है ना, इंडिया में पुराना coffee सिश्थी होती है. Sir, यह brewed coffee है अपनी, freshly brewed coffee में आता है, that comes into instant coffee में आता है. तो दोनों का एक market अलग है. Actually coffee अच्छी है, coffee अच्छी है. Thank you so much man. Very nice. अप यह label label दुकान में भी करते हो, इसे serve करके नाम लिखे? Delivery में जाता है. Delivery में जाता है, sir. Roast कौन सा है जो आप पिला रहे हैं, black coffee में? So, this is a blend of Robusta Nari Bika. What a bomb! मुझे नहीं अच्छी लगे. बहुत strong है, बहुत strong है. मुझे बहुत अच्छी लगे आपकी coffee. Generally, यह माना जाता है कि Arabica premium है, Robusta, थोड़ा सा less premium होता है, तो cafés में generally Robusta नहीं उज़कते सिर्फ Arabica इसे. But एक punch होना चाहिए. जो Robusta का एक punch होता है, वो punch आपको आएगा. जो हमारे इसमें आता है. मैं in general, चुकी coffee पीता नहीं हो, तो टेस्ट पे जादा comment नहीं कर पाऊँगा. But अगर newbie के तरह देखूँ, तो अच्छा ही टेस्ट लगा मुझे. वो डाइसों का आप 70 का बेस्ट तो कुछ तो अलगा, वो क्या है कि उसका इतना महंगा है और आपका इतना सस्ता है? Brand difference है, मतलब उनका एक brand है. Operation cost बहुत, मतलब बड़े-बड़े उनके lounges है, एकदम premium locations पे. तो हम लगे ने, वो operation cost बहुत कम किये. मतलब हमारे kios पे खाली, मतलब morning के लिए एक बंदा रहता है, evening के लिए दो बंदा रहता है. किने kios के आपके? We have 50 outlets. मतलब वो experience बेच रहे है, coffee सेम है. हम लोग product पे focus करें, मतलब जिसको coffee पे नहीं, आप यहाँ पे आ सकते हो, coffee पे सकते हो, that's it. पर इंडिया में तो generally, लोग experience के लिए coffee shop जाते है, न? 10 साल पहले आप बोल जाता है कि वहाँ पे खोली meetings होती रहती थी. लेकिन अभी ऐसा नहीं, people are turning genuinely having a coffee. अभी जो growth हो रही है when it comes to India में, वो 10% की growth है, completely globally. अपका exactly model क्या है, सिर्फ kiosk है, कि बैठने की भी जगह है. हमारे 200-250 square feet के आम लोग outlets open के. देखा दो पर फोटा है, उसमें कितनी seating होती है, approximately? 10-12 seating होती है, approximately? अच्छी जगह है. मोटा मोटी, अब coffee का भी model same ही. और price point भी exactly the same. सही है फिर अच्छा मनना है, मोटल अच्छे मन रहे हैं. Fresh coffee, जो मिलती है, Starbucks, बाकी सब को Cafe Coffee Day और आपके जैसे बहुत सारे chain है, सब को मिला के कितनी बड़ी business हैं? यह रब उड़ाती है, वो चार से पाच हजार करोड के बीच में, retail chain के. Starbucks की 2,000 करोड होगी? 12,000 के असपास है, बाकी सारा मिला के 5,000 करोड. ठीके तो अभी premium chains निकाल देते हैं, Starbucks वगरा जो भी lifestyle जो बेच रहे हैं, क्योंकि वो coffee नहीं बेच रहे हैं, आप भी मानते हूं, यह भी मानता हूं, lifestyle बेच रहे हैं, aspiration बेच रहे हैं, जैसे पहले Nescafe के counters होते थे, वहाँ पे आप बूड coffee ला रहे हैं, in counter format, correct? Good. अब अपने business का ही थोड़ा numbers बता दीजिए, So, अभी last year का हमार sale था 8.40.00. Wow! कुछ franchise यव अगरा भी है कि? Yes, franchise भी. अब आएंगे. अब यह franchise की sale है या आपकी sale है? यह company का sale है total है. और इस साल क्या run rate है? इस साल का projected error है 11 crore का. और कितना आप इसमें profit बना रहे हैं? करणडी April सब्सक्राइबर से अभी तक 90% का net profit. और पिछले साल? 56% का net profit है. तो मतलब 60 लाग रुपया बनाया है पिछले साल? और इस साल आप बनाओगे एक करोड. अब ने आपको salary दिया ता पिछले साल? यस, 75 ता हीज, per month. इसमें कितना franchisee contribution और कितना आपका direct है? 10 outlet company के है, 40 outlet franchisee के है. एक करोड कम तो नहीं है, मस कम आया है, अच्छा कम आया है, तो आप खुश हो. अब इसके bill में इसके पैसे देते, तो अब जब यह मांगता है. यह सारे revenue streams का split बता दी. 30% जो revenue है, company outlet से है, 58% revenue जो है, franchisee को जो metal बेचा है, उसके उपर से है, 5% जो royalty से है revenue, और जो 8 या 9 बचा है, वो franchisee का है. इसको recurring revenue नहीं है, जब franchisee add करेंगे तभी आए. कितना लेते हो आप एक franchisee fee का? 3,000,000. आप जो 58% material का लेते हो, उसपे क्या revenue बनेगा franchisee का? Almost two and a half के nearby बन जाएगा. 20% is the cost of material, जो आप से हैं? No, cost of material is the 45%. For franchisee? Two and a half कैसे बनेगा? Two times ही बना? Two times, sorry. Two times बनेगा. तो वो कैसे sustain करेगा फिर? एक franchisee का थोड़ा economics, average बताएंगे, वो कितना बेचता है, कितना rent देता है और कितना material के लिए देता है? 45% is the cost of goods. Average franchisee कितना बनाता है महिने में? Minium 60,000 net profit बना लेगा. कैसे? उसका sales कितना होता है? आवरेज पकड़ लेगा. एक लाग आपको देता है material को? हाँ. That includes royalty? No, royalty is different. Okay, royalty मिलाके कितना देता है वो आपको? On average? 48-49% तक जाता है. 50% पकड़ ले ना? ठीक है, 1.3 lakhs. 1.2-1.3 lakhs. तो उसका rent बताइए? यह बाई, 30,000 cash pass. वो अभाई लाग पर tax भरता है? GST? हाँ. वो कितना होता है? 5% That's another 17.5 lakhs. 17.5 lakhs. Salary जो लोग की भरता है वहां पर? निया भाई, 35,000 cash pass. और बिजली वगरा 10,000 रुपया और? यह वो 6-7,000 तक आता है. तेक चलो, 30,000 रुपया बचा. आप बता रहे थे 80,000 रुपया. कई आउटलेट का 80,000 रुपया है, कई आउटलेट का 60,000 रुपया है उनो 40 रुपया है. इसका मतलब कुछ जो गुट परफॉर्मिंग है वो अकर 1 lakh बनाते है तो बैट परफॉर्मिंग वाले चाहे 10,000 रुपया है. Is that the case? कुछ loss-making होंगे, कितने loss-making है? 2-3 के जो, not loss-making, break-even पर है. और फ्रेंचाइजी का investment कितना है इस business में? 12 lakh तक जाता है. 12 lakh रुपय लगाता है, और 30,000 रुपय महिना कमाता है, तो 3,500,000 रुपय वो साल का कमाता है. थोड़ा सा growth भी मान लेते हैं पर साल, तो 3-4 साल का payback आएगा. Normally, मेरे को लगता है न, फ्रेंचाइजी बिसनस अगर इतना लंबा payback आएगा, तो इवेंचली जाके उसको क्या फाइदा है? वो तो बैंक में पैसे डाल दे 12 lakh रुपय. Basically, यह इसकी economics ना आपके लिए जादा चल रही है, ना उसके लिए चल रही है, क्योंकि problem है, 2-5 lakh रुपय पर outlet. जो असली reason है, क्यों Starbucks 200-300 की coffee बेचता है, क्योंकि इंडिया में, Metro's में, rental and manpower cost लगाके, अगर दंदा बनाना है, तो एक outlet से at least 4-5 lakh रुपय तो निकलने ही चाहिए minimum. Space अच्छा है, affordable coffee, और आपने बहुत बढ़िया बात कही शुरू में, कि coffee पहले जो लोग पीते थे, वो चिट-चैट करने के लिए, मीटिंग करने के लिए पीते थे, अभी it has become part of, ने देखता हूं कभी-कभी Starbucks जाता हूं, या Costa coffee जाता हूं, तो सुवे-सुवे लोग आते हैं, गाड़ी पाक करते हैं, खाली coffee लेके चले जाते हैं, वहाँ बैठे भी नहीं है, फिर भी 200-300 रुपे खर्च हो गया है, तो वह market को आप अच्छा takeaway वाला model serve कर सकते हैं, तो प्रॉब्लम सही पकड़ा है आपनी, ठीक है, तीन लोगों आप इंजीनेरों प्रॉब्लम सॉल्व कर रहें, coffee का टेस्ट भी बहुत बड़ी है, जो आपका business model है भी, वहाँ बहुत बड़ा problem है, क्योंकि जब आप इसको scale करने जाएंगे, rental cost इतना नहीं रहेगा, people cost इतना नहीं रहेगा, compliance cost, तो आपको revenue पर outlet बढ़ाना पड़ेगा, और outlet मत खोलिये, जब यह revenue 6-7 लाग पहुंचेगा, तब जाके एक unit economics model बनेगा, तब ही इंवेस्टेबल है, तब ही grow करेगा, अभी के लिए मैं बहार हूँ, but fix that. आप लोग के business के numbers, और जिस तरह से आप चीजें explain कर रहे हैं, इसमें too much confusion है, इधर तो आप explain सही से नहीं कर रहे हैं, या फिर आप business को सही से समझ ही नहीं रहें, corner पर जो पान का दुकान होता, वो भी 10 लाग रुपे का माल बेज देगा, तो अभी आपका per store जो sale है, तो बहुत कम है, यहां पर business ऐसे तो नहीं बनेगा, तो मैं उस कारण से आउट होना चाहा हूँ, मैं भी आउट हूँ, में को लग रहे हैं, आप लग अपने ना धंदे के मजबूत खिलाडी नहीं है, अज जैसे आपको feedback मेला है, और एक center की profitability, हर एक franchisee की profitability, घोस के तरीके से धंदा, अभी मैं आउट हूँ, Thank you. सब बोल रहे हैं, आप 2.5.5.5 कर दो, वो होगा नहीं, क्योंकि कोई भी outlet में 100 का 200 करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि 100 लोग का footfall दिन में आना, काफी जादा है, तो fundamental problem है, कि 70 रुपए की coffee को, एक retail outlet format में बना के, इतनी investment करके, उसकी ROI ही नहीं निकल सकती, एक ही way है आपको इससे निकलने का, और वो है कि आप जो 2.5.5 लाग का counter पर कते हो, उतना ही आपको online Swiggy Zomato पर करना पड़ेगा, अगर आप वो नहीं क्रैक कर पाओगे, तो आपका outlet कभी break even नहीं करेगा, पर वो करने के लिए आपको बहुत अलग skill set चाहिए, आज उसका कोई clarity नहीं है, आपमें वो skill set है, online business बनाने का, तो आज इस model में investable नहीं है, और मैं आज आज आओ तो. आपको पता है कि coffee, हर देश में बहुत सस्ती है, सिर्फ इंडिया में सस्ती नहीं है, right? US में भी सस्ती है, आपको क्यों लगता है कि सारी chains जो है, US में या कहीं भी यॉरप में, वो तीन, चार, पाँच डालर में क्यों बेचती है एक cup coffee? क्योंकि coffee is a commoditized business. क्योंकि coffee is a commoditized business. Coffee का जो taste है, वो ऐसी चीज नहीं कि एक बार पी लिया तो मैं हमेशा यही प्यूंगा, इसकी आदत पढती है. Yes. तो आप 20-30 बार जब एक जगा पीते हो na coffee, तब जाके आपको आदत पढती है, then you want to go back to that place. इसलिए people have led with providing a lifestyle. तो coffee lifestyle के माधियम से बेची जाती है, whether it is Costa Coffee or it is Starbucks. आप जा रहे हो नीचे से कि मैं Cost Plus पे बेचू हूँ. Cost Plus एक ऐसा pricing model है, जिसमें companies अपने product का price, उसके making cost पे एक margin रखके decide करती है. यह तरीका generally commoditized product के लिए यूज किया जाता है. पे बेचने जाओगे, तो कोई पैसा बनाने ही निरेगा आपको. क्यूं? क्यूंकि या तो आप दो चीज करोगे. Either you will go on delivery platforms, delivery platform अपना margin लेकर, अपना commission लेकर, वहाँ पे बहुत से लोग मिलेंगे जो coffee बेच रहें. So you will have to compete on price and advertising on the platform. तो सारा margin चला जाएगा. दूसरा option है आपके पास business parks, जहां पर regular traffic होती है, और retail centers. Again, bargaining power is with them. Competition रहेगा, और rent बढ़ाते रहेंगे, आपकी margin बढ़ाएगा. So that's the problem with your model. I'm out, good luck. Thank you sir. Thank you. Bye. Thanks, bye-bye.